हेलो स्टूडेंट, ये क्लास सेवन की हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर है, नए राजा उनका राज्य। यहाँ पर कुछ नए शब्द दिए गए हैं जो आप इसलिए राइट डाउन कर सकते हैं और लिख लेंगे ताकि आप नए शब्द से जानकार हो और इसका आपका अर्थ समझ में आ जाए, ठीक है। अब परिचय है तो परिचय आपको एक एक करके पढ़ना है। छोटे राज्यों का उदय, अनेक छोटे जो छोटे छोटे राज्य थे उसका विकास कैसे हुआ, ठीक। तो हर्षवर्धन की मृत्यु के पश्चात भारत में कुछ शासन की आपसी शिकार फूट हो गए, यानी कि जब हर्षवर्धन उनके मृत्यु हो जाने के बाद भारत में क्या तो उथल पुथल हो गया था। तो इससे पहले पढ़ने से पहले जानें कि हर्षवर्धन कौन थे, ठीक। तो हर्षवर्धन के बारे में हमें हर्षवर्धन को हम कैसे जानें कि हर्षवर्धन नाम का एक राजा हुआ करते थे, उनका शासन व्यवस्था कैसे थी, तो इनके बा, इनके बारे इनके विषय की जानकारी हमें उनके दरबारी कवि बाणभट्ट ने संस्कृत में उनकी जीवनी हर्षचरित में लिखी थी। इसी के द्वारा हर्षवर्धन के बारे में पता चला, ठीक। तो उनकी व्यवस्था पे आते हैं, शासन व्यवस्था पे। तो जब गुप्त जब गुप्त साम्राज्य के पतन होने के बाद भारतीय राजनीति क्या उथल पुथल हो चुकी चुकी थी। भारतीय सरहदों को रक्षा करने के लिए कोई वीर नहीं था और इसी का फ़ायदा उठाकर अंग्रेजी और चीनी भारत में प्रवेश करने के लिए, अपना अधिकार कब्जा करने के लिए प्रवेश कर रहे थे, ठीक। लेकिन वही माने यही इस समय था जो वीर प्रभाकर की पत्नी रानी यशोमती ने एक सूरवीर पुत्र का जन्म दिया, जिनका नाम था हर्षवर्धन, ठीक। हर्षवर्धन के पिता का नाम प्रभाकर और माता का नाम यशोमती था, ठीक। हर्षवर्धन के पिता और उनके बड़े भाई बड़े भाई की जब मृत्यु हो जाती है तो हर्षवर्धन सोलह वर्ष की उम्र में ही थानेसर का राजा बन गए, जो करीब जो करीब चौदह साल पहले वो शासन किए थे, यानी कि आज से 600 ईसा पूर्व पहले वो थानेसर का राजा बने सोलह वर्ष की उम्र में, ठीक। हर्षवर्धन की एक बहन थी जिनका नाम था राज्यश्री, और उनका जो बहनोई थे यानी हर्ष के जो बहनोई थे वो कनौज के शासक थे। जब बंगाल के शासक ने उन्हें मार डाला, किसको? हर्ष के बहनोई को बंगाल के शासक ने मार डाला तो मार डाला तो हर्ष ने क्या किया? हर्ष ने कनौज को अपने अधीन कर लिया, यानी हर्ष ने बंगाल के शासक से युद्ध किया और उसे कनौज को अपने अधीन कर लिया और साथ ही बंगाल और मगध को भी अपने बंगाल को भी जीत लिए, ठीक। इस प्रकार से कनौज पे इस प्रकार से कनौज पर पूरा कब्जा किसका हो गया था? हर्ष का हो गया था। जब कनौज का राजा जब हर्ष बन गए तो वहाँ के जो उत्तर दिशा के जितने भी शासक थे उनसे क्या करते थे? ईर्ष्या करते थे, ईर्ष्या करते थे। अब वहाँ की जो भूमि थी बहुत ही क्या थी? उपजाऊ थी, क्योंकि कनौज गंगा के मैदान के केंद्र में स्थित था। और उन्होंने कनौज का कनौज की भूमि को इतनी महत्वपूर्ण इतनी बहुत ही अच्छा बना दिए थे अपने राज्य के शासनकाल में, इसलिए इस क्षेत्र को बहुत ही महत्वपूर्ण और समृद्ध बना दिए। कौन?
हर्षवर्धन, ठीक। और इसी के दौरान हर्ष के दो बेटे बेटे थे, वायरहर्दन और कल्याणवर्धन। दो, उनके दोनों बेटे की अरुणा अरुणाश्रय मंत्री ने उन्हें, उनके दोनों बेटों को हत्या कर दी। इसी की वजह से हर्ष का कोई वारिस ज़िंदा नहीं बच सका, जिसकी वजह से यानी हर्ष का पूरा वंशज ही क्या हो गए, समाप्त हो गए। फिर जाकर कन्नौज पर अधिकार करने के लिए अब क्या हुआ, वहाँ का जो कन्नौज का जो भूमि था उथल पुथल होने लगी थी। तो कन्नौज पर अधिकार करने के लिए तीन प्रमुख राज्य आपस में क्या कर रहे, आपस में लड़ रहे थे, युद्ध कर रहे थे कई सदियों तक। कौन कौन से राज्य थे? तो प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल। बहुत दिनों तक युद्ध किए और इस युद्ध का नाम त्रिपक्षीय, सॉरी, इस युद्ध का नाम त्रिपक्षीय संघर्ष कहलाया। ठीक, आई होप आपको इस हर्षवर्धन के बारे में समझ में आ गया होगा। आगे की स्टोरी नेक्स्ट वीडियो में। ओके।